साहिबगंज में ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन जल्द शुरू होने जा रहा है। इससे किसानों को काफी लाभ मिलेगा। कृषि विज्ञान केंद्र परिसर में संयंत्र लगाने का काम तेजी से चल रहा है। समय पर मौसम की रिपोर्ट मिलने से फसल की क्षति कम होगी। पहले मौसम की जानकारी नहीं मिलने से फसल बर्बाद हो जाता था। धूप, आंधी, हवा और बारिश की जानकारी पहले ही मिल जाएगी तो खेती में काफी मदद मिलेगी।
देखिए, ये तो बहुत खुशी की बात है कि आज जो है कि सरकार किसानों के हित में सोच रखी है और ये जो पूर्वानुमान मौसम का जो यंत्र लग रहा है, इससे किसानों को बहुत फ़ायदा होगा। फ़ायदा यह होगा कि किसान मौसम अनुकूल अपना कृषि काम कर सकते हैं, उनको अनुभव प्राप्त होगा कि कौन समय में कैसा मौसम आने वाला है, मेरी फसल की बर्बादी कब होगी, मेरे फसल की आबादी कब होगी।
किसानों के लिए केंद्र सरकार साहिबगंज सहित 16 जिलों में स्वचालित मौसम स्टेशन की स्थापना कर रही है। इससे किसानों को मौसम की स्थिति बेहतर और नियोजित तरीके से बुआई की प्रबंधन की जानकारी मिलेगी। इसके अलावा हर ग्राम पंचायत में मौसम संबंधी जानकारी और किसानों के लिए फसल के पैटर्न पर विशेषज्ञ सलाह देने के लिए डिजिटल कियोस्क स्थापित किए जाएंगे।
हमके जानकारी नहीं रहने से भगवान भरोसा खेती करते थे लोग। अब जानकारी मिलेगा तो ये तो हमारा आशा रहेगा ना कि खेत पानी पड़ने वाला है या एथू है तो अपना से पहले से हम सतर्क रहेंगे, खाद बीया लेकर के खेती करेंगे, उसमें फ़ायदा होगा, हमारा बचत होगा।
साहिबगंज में अगले महीने से वेदर स्टेशन काम करना शुरू कर देगा। कृषि वैज्ञानिक के अनुसार ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन में टावर के साथ संयंत्र लगाया जा रहा है। इंटरनेट के माध्यम से हर मिनट मौसम रिकॉर्ड किया जाएगा और पूर्वानुमान रिपोर्ट तैयार कर दिल्ली भेजा जाएगा।
कृषि विज्ञान केंद्र साहेबगंज में ग्रामीण कृषि मौसम सेवा के अंतर्गत आईएमडी के द्वारा ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन जो है वो लगाया जा रहा है। इस महीने के अंत तक इसमें जितने भी इक्विपमेंट्स हैं वो लग जाएंगे और इसके बाद जो है हम लोग जिला लेवल पे नहीं बल्कि प्रखंड स्तर पर मौसम का पूर्वानुमान और मौसम आधारित जो सुझाव होते हैं उसको जारी करेंगे।
पहले मौसम पूर्वानुमान नहीं मिलने से किसानों को काफी नुकसान होता था। सरकार के इस फैसले के बाद किसानों को काफी लाभ होगा और वे मौसम के अनुसार खेती कर पाएंगे।
तो निश्चित रूप से आने वाले समय में जिलेवासियों को, यहाँ के किसान को पूर्वानुमान मौसम की जानकारी मिलने से काफ़ी लाभ मिलेगा और वो अपने मौसम के अनुसार अपने फसल को उपजाएंगे और उन्हें काफ़ी इससे फ़ायदा मिलेगा। शिवशंकर कुमार, ETV Bharat, Sahibganj.